एवरीवन, एक बार फिर आप सभी का ZPS online class में स्वागत है। जैसा कि स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं, नाइन्थ क्लास मैंने लिया है एक्सरसाइज 2.5 और उसमें का ये Part-3 है। पार्ट 1 और पार्ट 2 मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है यूट्यूब पर। सर्च करेंगे ZPS Maths by R K Sharma तो वहाँ से आपको मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन से। क्वेश्चन है कि यदि x plus y plus z बराबर जीरो हो तो दिखाइए कि x cube plus y cube plus z cube बराबर थ्री एक्स वाई जेड। ये आपको सिद्ध कर देना है, इतना बराबर ये सिद्ध करके दिखा देना है अगर एक्स प्लस वाई बराबर प्लस जेड बराबर अगर जीरो हो तब। तो देखिए दिया है क्या, उसको लिख देंगे पहले x plus y plus z बराबर जीरो। उसके बाद जो सिद्ध करना है उसको भी लिख देंगे, ये वाला ये लिख देंगे x cube plus y cube plus z cube बराबर x three x Y Z. उसके बाद देखिए, उसके बाद आपको एक फार्मूला पता है कि x cube plus y cube plus z cube minus three x y z बराबर x plus y plus z, x x square y x square plus z x square minus x y minus y z minus z x, ये फार्मूला होता है। अब देखिए ये जैसे था उस, उसको ऐसे मैंने लिख दिया, बराबर है तो बराबर, और x plus y plus z बराबर देखिए जी दिया है जीरो, दिख रहा है एक्स प्लस वाई प्लस, इसके बदले हम लिख दिए यहाँ पर जीरो, और ये जैसे था उसको वैसे ही मैंने यहाँ पर लिख दिया। अब देखिए, अब ये जैसे ये था वैसे ही मैंने यहाँ लिख दिया बराबर। अब जीरो से इसमें मल्टीप्लाई होगा इसमें सब में, तो जीरो से इसमें मल्टीप्लाई होगा तो जीरो होगा। अब देखिए minus three x y z minus में है तो बराबर किधर आएगा, बराबर के इस साइड, तो प्लस में हो गया थ्री एक्स वाई जेड, तो x cube plus y cube plus z cube बराबर थ्री एक्स वाई जेड, और ये आपका सिद्ध हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि वास्तव में घनों का परिकलन किए बिना निम्नलिखित में से प्रत्येक का मान ज्ञात कीजिए। देखिए इसको सिंपल आपको 12 का क्यू, 7 का क्यू और 5 का क्यू निकाल कर जोड़ना नहीं है, इसको फार्मूला पर आपको सेट करके तब बनाना है। अब देखिए ये क्वेश्चन है, अब दिया है कि यदि x plus Y बराबर जीरो रहता है तो फार्मूला क्या होता है, x cube plus y cube plus z cube बराबर थ्री एक्स वाई जेड हो जाता है। अब देखिए इसको जैसे था क्वेश्चन उसको मैंने वैसे ही लिख दिया। अब ये देखिए इसके जैसा दिख रहा है, इसके जैसा ये वाला देखिए, एक्स जगह पर माइनस बारह है, वाई के जगह पर सात है और जेड के जगह पर पाँच है, और सब पर क्यू है तो यहाँ भी क्यू है। अब इसके बदले इसके बदले जब थ्री एक्स वाई जेड लिख सकते हैं तो ये भी एक्स वाई जेड हम समझिए, तो यहाँ पर क्या फार्मूला होगा, three x y z, x जगह पर माइनस बारह, वाई की जगह पर सात और जेड की जगह पर पाँच, और सबको गुणा कर देंगे तो माइनस बारह से साठ आएगा, और यही आपका करेक्ट आंसर रहा।
अगला देखिए, अगला क्वेश्चन इसमें का दो नंबर, दो नंबर क्वेश्चन है अट्ठाईस का क्यू माइनस बारह का क्यू माइनस तेरह का क्यू, ये निकाल देना है। अब कह रहा है क्वेश्चन क्या कहता है कि यदि x plus y plus z बराबर जीरो रहता है तो x cube plus y cube plus z cube बराबर थ्री एक्स वाई जेड होता है। तो देखिए एक की ए x cube plus y cube plus z cube का फार्मूला हो जाएगा थ्री एक्स वाई जेड, तो थ्री एक्स जगह पर अट्ठाईस, वाई की जगह पर माइनस पंद्रह, जेड की जगह पर माइनस तेरह और सबको गुणा करेंगे तो ये सोलह हज़ार तीन सौ अस्सी आपका आंसर रहा, करेक्ट आंसर रहा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि नीचे दिए गए आयत जिनमें उनके क्षेत्रफल दिए गए हैं में से प्रत्येक की ऊंचाई चौड़ाई के लिए संभव व्यंजक लिखिए। मतलब लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई आपको निकाल कर लिख देना है। अब देखिए यहाँ पर ए बराबर दिया है क्षेत्रफल, ए को एरिया बोला जाता है, क्षेत्रफल दे दिया है कितना, ये फर्स्ट नंबर क्वेश्चन मैंने लिया है पच्चीस ए स्क्वायर माइनस पैंतीस ए प्लस बारह, ये एरिया दिया है। अब आयत का एरिया क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई, मतलब एल इंटू बी बराबर के सामने बराबर। अब देखिए इसको फैक्टर कर देंगे, फैक्टर करना सिखाएं आपको पिछले चैप्टर में, फर्स्ट इंटू लास्ट में गुणा करके और इसको इस तरह ब्रेक किया जाता है कि दोनों को जोड़ने पर, इन दोनों को जोड़ने पर बीच वाला आ जाए और इन दोनों को गुणा करने पर इन दोनों का गुणफल गुणनफल के बराबर आ जाए। तो देखिए पंद्रह में बीस जोड़ेंगे तो कितना होगा पैंतीस, और पंद्रह में बीस से गुणा करेंगे दोनों में तो इसके दोनों के गुणनफल के बराबर आ जाएगा। अब देखिए सिंपल क्या करेंगे, दोनों में से पाँच ए कॉमन लेंगे तो यहाँ बचेगा पाँच ए, पाँच ए से इसमें भाग देंगे तो कितना होगा थ्री, इन दोनों में से माइनस चार कॉमन लेंगे, चार से बीस में भाग देंगे तो माइनस प्लस पाँच ए, और माइनस कॉमन लिए इसलिए प्लस की जगह पर क्या हो गया माइनस, और चार से भाग देंगे बारह में तो कितना होगा, इसी चार से बारह में भाग देंगे तो कितना होगा तीन। अब देखिए यहाँ भी फाइव ए माइनस थ्री, यहाँ भी फाइव ए माइनस थ्री, दोनों में से five a minus three common, तो क्या बच गया यहाँ पर पाँच ए और यहाँ बच गया माइनस चार, और यही रहा आपका क्या लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई। ये लंबाई हो गया फाइव ए माइनस थ्री और ये चौड़ाई हो गया फाइव ए माइनस फोर। अब देखिए question number two, question number two है thirty five y x square plus तेरह वाई माइनस बारह। उसके बाद लंबाई चौ, इसका एरिया क्या होता है लंबाई इंटू चौड़ाई, आयत के क्षेत्रफल लंबाई गुणे चौड़ाई। उसके बाद देखिए पैंतीस को इसको बारह में गुणा करेंगे तो जितना भी आएगा उसको फैक्टर करके इस तरह करना है कि दोनों को एक दूसरे में से घटाने पर तेरह आ जाए, क्योंकि माइनस यहाँ है तो अट्ठाईस में से पंद्रह घटाएंगे तो तेरह होगा, अट्ठाईस और पंद्रह गुणा करेंगे तो इन दोनों को गुणनफल के बराबर आ जाएगा। लिख दिए। उसके बाद पैंतीस वाई एक्स स्क्वायर प्लस अट्ठाईस वाई में से सात वाई कॉमन ले लेंगे तो क्या बचेगा यहाँ पाँच वाई यहाँ प्लस सात, फिर इन दोनों में से कॉमन ले लेंगे क्या minus three, minus three common लेंगे तो पंद्रह में तीन से भाग देंगे तो पाँच और तीन से बारह में भाग देंगे तो चार, और दोनों में से पाँच वाई प्लस चार कॉमन ले लेंगे, पाँच वाई प्लस चार कॉमन लिए तो यहाँ सात वाई और यहाँ माइनस थ्री, और यही पहला लंबाई हो गया, दूसरा चौड़ाई हो गया, और यही आपका आंसर रहा।
अगला क्वेश्चन देखिए सोलह नंबर कि नीचे दिए गए विमाओं के लिए संभव है। इसमें भी आयतन दे दिया है और लंबाई चौड़ाई ऊंचाई दे दिया है, क्योंकि घनाभ की बात कहा है और घनाभ में लंबाई चौड़ाई क्या होता है, बराबर होता है, बराबर सॉरी बराबर नहीं होता है, अलग अलग होता है, लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई। घन में सब बराबर होता है, लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई। तो देखिए यहाँ घनाभ का आयतन होता है कितना, लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, और आयतन दिया हुआ है। देखिए फर्स्ट नंबर मैंने क्वेश्चन लिया है थ्री एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स। अब देखिए इसको ना फैक्टर करेंगे, सिंपल बात है, दोनों में से क्या कॉमन लेंगे, थ्री एक्स, यहाँ क्यू नहीं रहेगा एक्स वाई रहेगा, ये एक्स वाई दिए हैं। थ्री एक्स कॉमन लेंगे तो यहाँ क्या बचेगा, एक्स माइनस फोर। अब देखिए थ्री हो गया लंबाई, एक्स हो गया चौड़ाई और ऊंचाई हो गया एक्स माइनस फोर। अगला क्वेश्चन देखिए, आयतन दे दिया है बारह के वाई एक्स वाई प्लस आठ के वाई माइनस बीस के। इसमें भी लंबाई दे दिया है, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई होगा, ये भी घनाभ है, लंबाई चौड़ाई गुना ऊंचाई होगा, और इसका भी फैक्टर करेंगे तो सब में से फोर के कॉमन ले लिए, तो फोर के कॉमन लेंगे तो यहाँ थ्री वाई एक्स वाई, इसमें से भी फोर कम के कॉमन लेंगे तो टू वाई, इसमें से भी फोर के कॉमन लेंगे तो माइनस पाँच। अब इसका फैक्टर कर देंगे, फैक्टर करना आप जानते हैं, फैक्टर कर दिया मैंने, यहाँ से कॉमन ले लिया थ्री वाई प्लस फाइव तो वाई माइनस वन बच गया। अब सिंपल हो गया क्या, फोर हो, फोर के हो गया लंबाई, थ्री वाई प्लस फाइव हो गया चौड़ाई और वाई माइनस वन हो गया क्या ऊंचाई, और यही आपका करेक्ट आंसर रहा। उम्मीद करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, और ये रियली में अगर पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।